अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं आप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे। तो आज के इस video में सऊदी अरबिया का कुछ latest update शेयर करने वाला हूं, जो कि सऊदी अरबिया में अभी-अभी कुछ नया कानून लागू हुए हैं और कुछ कानून एक फरवरी से लागू होंगे, जो आप लोगों को जानना जरूरी है। तो चलिए video को शुरू करते हैं। अगर आप लोगों को video पसंद आता है तो video को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको सऊदी अरबिया का latest update मिलता है और आगे भी मिलता रहेगा। तो अब बात कर लेते हैं अपडेट की। तो आज का सबसे पहला अपडेट है एम आई के तरफ से, मतलब मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के तरफ से ये बताया गया है कि जो लोग भी क्वारंटाइन का नियम कानून को उल्लंघन करते हैं उनको दो लाख रियाल का fine और दो साल का जेल, या फिर ये दोनों भी हो सकता है। मतलब ये है कि जो लोग भी सऊदी अरबिया में आ रहे हैं उनका क्वारंटाइन पाँच दिन या तीन दिन का है। तो बहुत लोग क्वारंटाइन का रूल रेगुलेशन का उल्लंघन करते हैं। उनको बताया गया है कि होटल में रुको, रूम में रुको, लेकिन वो लोग क्या करते हैं, बाहर चले जाते हैं, अपने फ्रेंड से मिलने चले जाते हैं, या फिर होम क्वारंटाइन किया गया है तो वो लोग क्या करते हैं कि चुपके से मॉल मार्केट में घूमने चले जाते हैं। तो ऐसा करने पर उनको दो लाख रियाल का fine और दो साल का जेल हो सकता है। अगर मान लीजिए दो लाख रियाल का fine और दो साल का जेल नहीं भी होता है तो आपको परमानेंट के लिए टर्मिनेट कर दिया जाएगा, ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाएगा, आप दोबारा सऊदी अरबिया में नहीं आ सकते हैं। तो जो लोग भी सऊदी अरबिया में आ रहे हैं, तीन दिन का क्वारंटाइन हो या पाँच दिन का क्वारंटाइन है, होटल क्वारंटाइन है या फिर होम क्वारंटाइन है, वो लोग क्वारंटाइन का नियम का उल्लंघन ना करें, क्योंकि दो लाख रियाल बहुत बड़ी रकम होती है। और अगला जो अपडेट है जवाज़ात के तरफ से है। जवाज़ात के तरफ से अनाउंस किया गया है कि उन लोगों को government sector और private sector mall market में नहीं जाने दिया जाएगा जो लोग भी booster dose नहीं लिए हैं। मतलब एक फरवरी के बाद जो लोग भी booster dose नहीं लिए हैं उनको government sector, private sector या फिर मॉल मार्केट में नहीं जाने दिया जाएगा, अनुमति नहीं है। लेकिन उन्हीं लोगों को नहीं जाने दिया जाएगा जिनका सेकेंड डोज लिए हुए आठ महीना गुजर गए हैं और एक फरवरी से पहले वो लोग booster dose अपना कंप्लीट नहीं करते हैं, तो उन्हीं लोगों का तवक्कलना का इम्यून स्टेटस हटा दिया जाएगा। हेल्थ स्टेटस जो होता है तवक्कलना में उसको हटा दिया जाएगा। तो ऐसे ही जब तवक्कलना में आपका इम्यून स्टेटस हट जाएगा तो आप नहीं जा सकते हैं, एंट्री ही नहीं मिलेगा। लेकिन जिन लोगों का सेकेंड डोज लिए हुए आठ महीना नहीं हुआ है वो लोग अपना booster dose कंप्लीट नहीं करते हैं तो भी उनका तवक्कलना का इम्यून स्टेटस नहीं हटाया जाएगा और वो लोग government sector, private sector या मॉल मार्केट में जा सकते हैं। और ये नियम एक फरवरी से लागू होगा और जिनका अठारह साल से ऊपर का उम्र है उन लोगों पर ये लागू होता है। और अगला जो अपडेट है सऊदी गवर्नमेंट के तरफ से अनाउंस किया गया है कि बाईस फरवरी को फंडिंग डे मनाया जाएगा। इससे पहले ये फंडिंग डे नहीं मनाया जाता था सऊदी अरबिया में, ले-, लेकिन इस साल से ये चालू होगा बाईस फरवरी को। हर साल बाईस फरवरी को फंडिंग डे मनाया जाएगा। उस दिन government sector और private sector में सबको holiday मिलेगा, सबको छुट्टी मिलेगा, चाहे वो लोग private sector में जो लोग काम करते हैं उनको भी छुट्टी मिलेगा और जो government sector में काम करते हैं उनको भी छुट्टी मिलेगा, holiday एक दिन का उनको मिलेगा। और ये भी बताया गया है कि जिस कंपनी को उस दिन अर्जेंट होता है उस दिन उसको काम कराना ही है तो वो परमिशन लेके काम करा सकता है, लेकिन अगला दिन जो वर्कर काम करेंगे उनको छुट्टी मिलना चाहिए। जो लोग भी अर्जेंट में 22 तारीख को 22 फरवरी को काम कराते हैं और जो जो वर्कर काम किया हुआ है उसको छुट्टी अगला दिन मतलब 23 फरवरी को मिलना चाहिए। तो 22 फरवरी को सबको छुट्टी मिलने वाला है government sector और private sector वालों को, और ये छुट्टी आपको हर साल 22 फरवरी को मिलेगा। तो यही सऊदी अरबिया का कुछ latest update था जो आप लोगों के साथ शेयर किया हूं। अगर ये अपडेट आप लोगों को पसंद आया होगा, video पसंद आया होगा तो video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको सऊदी अरबिया का new update, new information मिलता है और आगे भी मिलता रहेगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नया अपडेट के साथ। अभी के लिए खुदा हाफिज़।